में श्टाजिटिव अन्जानी मुलाकात फायगा दे सकती है चंद्रमा आपके लिए शुद है अचानक बड़े लोगों से कांटैक्ट होंगे मियनत के बाद पैसों से भी फायगा मिलेगा मियनत वाले काम करने के लिए अच्छा समय है परिवार के मामले अब गंभीर हो सकते हैं घर पर समय देना होगा सारी बात है हरे से सुने और उसका समचदारी से कोई समाथान निकालने की कोशिश करें लगातार कोशिश करने से किसी काम में सफल हो सकते हैं आपके बहुत से फैसले सही भी होंगे और उनसे फायदा होगा प केटिव पारिवारिक जिम मेदारियों के कारण आपके कुछ काम रूख सकते हैं, चोट लग सकती हैं, गुस्से पर कंट्रोल करें, आपका जूठ भी पकड़ा जा सकता है, सावधानी से बोलें, क्या करें पैसे रखने की जगए पर कुम-कुम से स्वस्तित बनाएं, लब ज सकता है, मन मार कर पढ़ाई करनी होगी, स्टूडेंट्स के लिए समय अनुकूल रहेगा, हेल्थ सिहत को लेकर सावधान रहे, मेश राशी वाले लोगों को जोड़ों का दर्द रहेगा, व्रिष्टाज ये टिल कोई ऐसा काम होगा या एयोजना बनेगी जो आपको आने वाले दिनों में बड़ा फायदा दे सकती है, उन कामों को करना शुरू कर दें, जिसकी प्लानिंग काफी दिनों से चल रही है, आप में उर्जा बहुत रहेगी, इस उर्जा में प्रेम औ अने का मन बना सकते हैं, विवाहित लोगों के संबंध मजबूत होंगे, कोई उल्जा हुआ मामला है, तो शान्ती से सुलच जाएगा और बात बन सकती है, मन में कई तरहे के रोचक विचार भी आएंगे, नेगेटिव रहस्थिती आपके वादों को पुरा होने से रोप अशुभयों के प्रभाव से नजदी की व्यक्ति के साथ पैसों को लेकर अनबन हो सकती है, जो आपको उदास कर सकती है, कुछ जरूरी मामले आज उलच भी सकते हैं, क्या करे केसर या केसर से बनी कोई चीज मंदिर में चढ़ाएं, लब पार्टनर से स्योग मिलेगा, पा सकती बातों को हमेशा के लिए भूल जाए, करियर बिजनेस करने वाले लोग किसी को उधार पैसा ना दे, नौकरी पेशा लोग अधिकारियों से परेशान हो सकते हैं, पढ़ाई पर नए सिरे से थ्यान दे, हेल्थ से हत पर भी थ्यान दे, पुराने रोग फिर से परेशा करेंगे, हड़ी या नसों से जूड़ी समस्या हो सकती है, मिथुन टाज इतिल सोचे हुए काम आपकी प्लानिंग और जरूरतें भी पूरी हो जाएंगी, संसाधनों की व्यवस्था भी अपने आप हो सकती है, बहुत से मामले आपके फेवर में रहेंगे, पैसों से कोई घट नाकरम अचानक हो सकता है, जो भी बात गुप्त है, उसे साफ साफ सब के सामने रखा जाए और समाधान निकाल कर आगे बढ़ें, पुरानी बातों को भूल जाए और पुरानी यादों को पीछे छोड़ना होगा, खुशी कामा पौल रहेगा, धार्मिक काम में शामिल होने का भी मन बनेगा, नेगेटिव कल के लिए कुछ काम बचा करना रखें, आपका ध्यान अपनी प्राथमिक ताओं पर कम और फालतू बातों पर ज्यादा हो सकता है, हाथ में पैसे आने के बाद खुद पर कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, फालतू खर्चा भी हो स परिवार में थोड़ी अनबन और खीचतान की स्थिती भी बनेगी, आपसे किसी खास काम में कुछ गलती हो सकती है, क्या करें बादाम और वनसिक का पानी में बहाएं, लवलव लाइफ में गलत फहमिया हो सकती है, जीवन साथी से मिलकर सुलजा ले, पुराने मामलों पर बात करने से बचें, करियर नए आफर मिल सकते हैं, किस्मत का साथ मिलेगा, कुछ स्टूडेंट्स खुश रहेंगे, मत्वपूर्ण लोगों से मुलाकात हो सकती है, हिल्थ सेहत कमजोर रहेगी, पेट संबंधित रोग परेशान करेंगे, कर्टाजिटिव संतान के मामले में कोई अच्छी खबर मिलने के योग है, बिजनिस में कामकाज ज्यादा रहेगा, आप जोखिम उठाएंगे और सफल हो जाएंगे, दूर स्थान पर रुने वाले लोगों से स्योग मिलेगा, ऐसी जगों की यात्रा भी होगी, नेगेटिव भावनाओं में आकर कोई ऐसी बात ना करें जो आपके लिए परिशानियों का कारण बन जाए, चंद्रमा आपकी राशी से बारहवी राशी में होने से संचार साधनों के मामले में सावधान रहे, किसी तरह का नूत्सान भी हो सकता है, दूसरों पर हावी होन तो खुद परिशान भी हो सकते हैं, जिम मेदारिया निपटाने में भी मन कम ही लगेगा, जुन्चलाहट पर कंट्रोल रखें, कई तरह के मामलों के कारण ठकावट भी मसूस हो सकती है, क्या करें हनुमान मंदिर में लाल थागा चढ़ाए, लवलव लाइफ में सावधान रहे, कोई ऐसी बात सामने आ सकती है, जिसे आप गुपनिये रखना चाहते थे, पार्टनर से सरप्राइज मिलेगा, करियरस मचदारी का फायदा भी मिलेगा, बिजनिस में नई संभावनाएं तलाशने के लिए समय अनुकूल नहीं है, पढ़ाई में मन लगेगा, नई सा समगरी भी मिल सकती है, हेल थपेट के रोग हो सकते हैं, सावधान रहे पैसों की चुनपोती पूर्ण स्थिती से आप निपट लेंगे, दिनचर्या में थोड़ा सा बदलाव भी आपको लाना होगा, इससे आपकी समस्याएं सुलच सकती है, कोई रचनात्मक काम भी आपके दिमाग आएगा या आपको दिया जा सकता है, इसके लिए आपको एक स्थ्रा टाइम निकालना होगा, अपना खान पान संतुलित रखे, रोमान्स के क्षेत्र में आपको इपल भी कर सकते हैं, यात्रा होगी, नौकरी बदलने की बात भी आपके सामने आ सकती है, नई जांक के आफर भी मिल सकते हैं, नेगेटिव मन में उलचने चलती रहेंग लब ज्यादा भावुक ना हो, लब पार्टनर आपकी भावनाओं को अंदेखा कर सकता है, पार्टनर आपसे नाराज भी हो सकता है, करियर कार्यक शेत्र में स्योग मिलेगा, शेहर मार्केट से फायदा होने के योग बन रहे हैं, धीरज रखें, सिंग राशी के लोग हड अबड़ी में कोई फैसला ना ले, कोई नई शुरुआत भी हो सकती है, पढ़ाई के लिए दिन अच्छा है, कुछ स्टूडेंट्स को एक्स्ट्रा मेहनत करनी होगी, हेल्था ज्यादा मेहनत के कारण परेशान रहेंगे, बदन दर्ध हो सकता है कन्या पाजेटर परेशानियां खत्म होंगी, अचानक धन लाब के योग है, आपके व्यवहार और बोलने के तरीकों को लेकर लोग ज्यादा ही समवेदनशील रहेंगे, आप विनम रहें और अपना रनसहन भी सामान में रखें, परिवार के लोग आपसे ज्यादा ही अप एक शाय रखेंगे, आप संकोच ना करें और जो सोच रहे हैं वो कर दें, छुपी चीजें अचानक आपके सामने आ सकती हैं, पुराने कांटैक्ट भी उजहोंगे, किसी काम के लिए संकोच ना करें और ज्यादा चिंता भी ना करें, नेगेटिव कोई साधारन बात भी आ में गुड का उपयोग करें, लवप्रेमी के साथ संबंथ मथूर बनाने की कोशिश करें, प्रेम संबंथ और मजबूत होंगे, किसी नए व्यक्ती से मिलते समय आप खुद के स्वभा पर कंट्रोल करें, करियर आफिस में कामकाज ज्यादा रहेगा, अपने से छोटे आप से खुश रहेंगे, जाब में कुछ नया कर सकते हैं, आपके प्लान से अधिकारी भी खुश रहेंगे, हेल्थ चोट लगने के योग बन रहे हैं, कोई पुराना रोग भी बढ़ सकता है, तनाव दूर करने की कोशिश करें, तुला पाजेटिव दिन अच्छा है, सोचने और समझने की ताकत बढ़ेगी, कुछ अच्छे विचार आएंगे, पसंदीदा काम करने के लिए बहुत अच्छा समय है, इन कामों को करने से आपको खुशी मिलेगी, आपके सामने कई तरह के काम होंगे, हर काम चतुराई से करें, सोचे हुए काम करने के लिए और अपनी योजनाओं को पूरा करने के लिए दिन अच्छा रहेगा, इतने दिनों से जो दिमाग में चल रहा था, आज करने का गिन है, किसमत का साथ मिल सकता है, पैसों से जुड़े मत्वपूर्ण स्वधे हो सकते हैं, नेगिटिव अपने दायरे के कुछ खास लोगों से आपकी अनबन चल रही है, तो आज बात और बढ़ सकती है, आपके सामने जो भी कठेन मामले हैं, उन पर बातचीत कर सकते हैं, हालांकी बातचीत करना कठेन भी रहेगा, क्या करें सुगंधे त्वस्तु का दान दें, लब-लब इसमें अचानक फायदा हो सकता है, अधिकारियों की मदद मिलेगी, नौकरी पेशा लोग अधिकारियों से उलच सकते हैं, अपने मन की करने से नुकसान होगा, स्टूडेंट्स के लिए दिन अच्छा है, इंटरवेव या वायवा है, तो सफलताया मिल सकती है, हेल्थ सिह को लेकर सावधान रहे, व्रिश्चि टाजिटिव थैहरे से काम ले और शान्त रहे, कोई खास मामला थीरे थीरे आपके फेवर में हो सकता है, हर विशय के बारे में भी ज्यादा जानने की इच्छा होगी, कहीं घूमने का कार्यक्रम बना सकते हैं, आसपास के लोगों से जितना लची लव्यभार करेंगे, उतने ही सफल भी हो जाएंगे, अपने मन की बाते जितनी उत्त रखेंगे, आपको उतना ही फायदा होगा, कुछ लोग आपसे मन की बातें शेयर करेंगे, नेगितिव किसी के प्रेम संबंधों में दखल देने से बचें, जो बड़े प काम की शुरुआ, सोचस मज़कर करें, अपने ही किसी दोस्तिया साथी के कारण आप परेशान हो सकते हैं, संतान से दुखी रहेंगे, आप पर कोई कलंक लगाने की कोशिश भी कर सकता है, क्या करें आज चेक और प्रेडिट कार्ड के उपयोग में सावधानी रखें, लब सोच रहे हैं, रिस्क ना ले, स्टुडेंट्स के लिए दिन ठीक ठीक रहेगा, पढ़ाई में भी मन लगेगा, इल्थ सेहत में उतार चुडाव रहेगा, छोटी छोटी परेशानियों से लगातार जुन्चलाहट हो सकती है, धनूताजेटिव आपके मन में जो चल रहा है, बस वही करें, लोगों को आपके लिए जो कनफियूजन था वो खत्म हो जाएगा, करियर के लिहाज से समय आपके फेवर में रहेगा, आज आप कुछ मामलों में लखी रहेंगे, पैसों से जोड़ा कोई बड़ा फायदा भ बड़ी खबर मिल सकती है, आज किये गए कामों से ऐसी संभावना भी बन सकती है, आज आप थोड़े समवे दन्शील तो हैं, लेकिन प्रेमी के साथ अच्छा समय भी बीतेगा, कोई खटपट थी, तो वो मामला भी सुलच जाएगा, किसी बिगडी स्थिती को भी आज आज आप गुस्से में आकर खुद के काम गिगार सकते हैं, प्लेश और विवाद भी हो सकता है, थोड़े संभल कर रहें, किसी समवे दन्शील मामले या पैसों को लेकर विवाद के योग बन रहे हैं, दूसरों के मूड पर ज्यादा भरोसा ना रख लें, क्या करें दूथ और पानी मिलाकर तिलक लगाएं, लवलव पार्टनर की भावनाएं और संबंध नए स्तर पर पहुंचेंगे, पार्टनर से आपको स्योग और प्रेम मिल सकता है, करियर अक्रियर के लिहाज से दिन की शुरुआत ठीक नहीं होगी, खुद को कमजोर भी मसूस कर सकत हैं, जो मिहनत की थी, उसका नतिजा भी मिलेगा, दोस्तिया साथ काम करने वाले लोग आप से खुश रहेंगे, हेल्थलंबी यात्रा पर जाने से बचे सिहत भी बिगड़ सकती है, मकर पाजेटिव आपके बहुत से काम पूरे हो सकते हैं, नजदी की लोगों से संबंधों में सुधार हो सकते हैं, आगे बढ़ने के कुछ नए मौके मिल सकते हैं, कुछ स्थितिया थीरे थीरे आपके फेवर हो जाएंगी, धैरे रखें, मिहनत ज्यादा रहेगी, लेकिन उसका नतीजा भी मिलना शुरू हो जाएगा, कोई सरप्राइज भी आपको मिल सकता है, कामकाज भी ज्यादा हो सकता है, आपकी कोशिशे सफल होंगी, बिजनेस अच्छा चलेगा, जो बात मन में है, उसे साफ साफ कह दे नेगिटिव दिन ठीक ठाक रहेगा, परिवार के कुछ कामों से आप परेशान भी रहेंगे, प्रेमी का व्यवहार गैर जिम में दाराना हो सकता है, कुछ नजदी की लोगों से भी अनबन हो सकती है, कुछ बातों से गलत फहमिया भी हो सकती है, क्या करें दलिया खाए, लवनए प्रेम संबंधों की शुरू आत हो सकती है, विवार प्रस्ता भी मिल सकता है, पुरानी चिंता खत्म होगी, करियर विजनेस में जोकिम भरे फैसले ना ले, खर्चा ज्यादा हो सकता है, स्टूडेंट्स के लिए दिन अच्छा है, कम मेनत में भी अच्छे नतीजे मिल सकते हैं, घिल्थमन में शान्ती रहेगी, सेहत भ पुरानी परेशानियां खत्म हो सकती है, नूर अच्छा रहेगा, अपनी परेशानियों को निप्टाने के लिए दूसरों से बात करें, मन प्रसंद रहेगा, आप बहुत उदार भी रहेंगे, परिवार के लोगों के साथ अपनापन भी मसूस कर सकते हैं, परिवार के ही क किसी को पैसा दे सकते हैं, पसंदीदा काम में या दोस्तों के साथ बीजी हो सकते हैं, कोशिश करने से सफलता मिल सकती है, कार्यक शेत्र में उन्नती के मौके मिल सकते हैं, पुराने निवेश से भी फायदा होगा ने गितिव दूसरों की प्लानिंग में शामिल होने से मना कर दे काम काज में मन कम ही लगेगा कुछ मामले और स्थितियां आपके सामने पूरी तरह साफ नहीं हो सकेंगी ऐसे मामलों पर कोई फैसला ना ले जल्दबाजी में भी कोई फैसला लेने से बचें क्या करें कैट अस्या मनी प्लांट में पानी डाले लब दिन अच्छा रहे पार्टनर से प्रेम, स्योग और सुख मिलेगा किसी सामाजिक कार्यक्रम में भी शामिल हो सकते हैं करियर बिजनेस और कार्यक्षेत्र में नए कामों की शुरूरात हो सकती है स्टूडेंट्स के लिए दिन अच्छा है करियर में आगे बढ़ने के नए मौके मिल सकते हैं हे प्रेमी के साथ कोई समस्या हो तो उसकी बात जरूर सुने और सुल जाएं किसी भी तरह की स्थिती में आज आप खुद को संभाल लेंगे नेगिटिव आपने कोई काम टाल दिया तो उसे पुरा होने में और देरी हो सकती है गोचर कुर्णली मीन राशी वालों के लिए कोई भी काम टालना नहीं चाहिए पाफिस या प्रेम प्रसंग में कोई विरोथी आपको नीचा दिखाने की कोशिश कर सकता है किसी मामले में आसपास का कोई व्यक्ति आपके लिए परिशानी की स्थिती पैदा कर सकता है आपको सामान में से ज्यादा गंभीरता और जिम् पर एसे काम लें पुराने मत्भेग घत्म हो सकते हैं लंबी भस में ना फंसे करियर बिजनेस और कार्यस्थल पर फायदा मिल सकता है किस्मत साथ रहेगी कुछ काम पूरे होंगे स्टूडेंट्स को स्योग और सफलता मिल सकती है हेल्थम औसमी बीमारिया भी दूर हो सकती है